गुड इवनिंग एवरीबॉडी, आज अपन Soil Science पढ़ेंगे जो आपकी जेट एग्जाम के लिए बहुत मोस्ट है। और ये जो Soil Science का टॉपिक है ये पढ़ेंगे, ये बहुत अच्छा टॉपिक है और बहुत मोस्ट है। इसमें से आपको आपके एग्जाम में क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। चलो स्टार्ट करते हैं अपन। फर्स्ट स्टार्ट करते हैं जो Soil Science है वो कौन सी लैंग्वेज का वर्ड है। तो ये ऑप्शन आ सकता है कि लैटिन भाषा का वर्ड है या फिर ग्रीक भाषा का वर्ड है या अरबी भाषा का वर्ड है या फिर इनमें से कोई नहीं। तो आपको जो Soil Science वर्ड है वो लैटिन भाषा का वर्ड है। इसकी उत्पत्ति सोलम से हुई है। बात करते हैं जो Indian Institute of Soil Science है वो कहाँ पे है, तो ये भोपाल एमपी में है, मध्य प्रदेश में है Indian Institute of Soil Science. आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और अपने फ्रेंड के पास जरूर शेयर कीजिएगा। बात करते हैं Soil कंपोजिशन की, जिसमें अब इसमें से क्वेश्चन ऐसे आ सकते हैं कि जो मिनरल्स कितने परसेंट पाए जाते हैं और जो ऑर्गेनिक मैटर पाया जाता है वो कितने प्रतिशत पाया जाता है, Soil में वाटर कितनी प्रतिशत पाया जाता है, ऐसे आपको एग्जाम में क्वेश्चन देखने को मिल सकते हैं। अब जो Soil कंपोजिशन पाया जाता है Soil में वो मतलब पैंतालीस प्रतिशत मिनरल पाए जाते हैं, मतलब खनिज पदार्थ पाए जाते हैं कितने प्रतिशत, पैंतालीस परसेंट, और पाँच प्रतिशत ऑर्गेनिक मैटर पाया जाता है और पच्चीस प्रतिशत वाटर पाया जाता है, जल पाया जाता है और पच्चीस प्रतिशत वायु पाई जाती है। तो आपको इन डेटा को ध्यान से याद करना है क्योंकि इनमें से हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन आता है। क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि कितने प्रतिशत इसमें मिनरल्स पाए जाते हैं और कितने प्रतिशत इसमें ऑर्गेनिक मैटर पाया जाता है, तो आप इसको ध्यान से पढ़िएगा। अब अपन Soil देख लेते हैं कि एसिडिक Soil होती है वो कौन से आयन पाए जाते हैं तब पाई जाती है। एसिडिक Soil मतलब अम्लीय मृदा। अम्लीय मृदा उसे कहते हैं वह मृदा, वह मृदा जिसमें एच आयन की सांद्रता ओ एच आयन की सांद्रता की तुलना में अधिक होती है। किसकी सांद्रता? एच आयन की सांद्रता किससे अधिक होती है? ओ एच आयन से। ऐसी मृदा को क्या कहते हैं? एसिडिक Soil व अम्लीय मृदा कहा जाता है। जिसमें एच आयन अधिक पाया जाता है उसे अम्लीय मृदा कहते हैं। ये आप ध्यान से पढ़िएगा क्योंकि जिसमें ओ एच पाया जाता है वो सारी मृदा होती है, जिसमें एच धनायन पाया जाता है वो अम्लीय मृदा एसिडिक Soil होती है। अम्लीय मृदा का पीएच मान कितना होता है, ये क्वेश्चन एग्जाम में आपको पूछ सकता है, ये बहुत मोस्ट है कि जो अम्लीय मृदा का पीएच मान कितना होता है। एसिडिक Soil का पीएच मान होता है सात से कम। बात करते हैं कि जिन क्षेत्रों में वर्षा की अधिकता होती है ऐसे क्षेत्रों में सर्वाधिक रूप से अम्लीय मृदा पाई जाती है। अब जिन क्षेत्रों में वर्षा अधिक होती है ऐसे क्षेत्रों में अम्लीय मृदा पाई जाती है। जो अम्लीय मृदा पाई जाती है वो नम और आर्द्र जलवायु वाले क्षेत्रों में पाई जाती है। तो क्वेश्चन आ सकता है कि आर्द्र जलवायु कौन आर्द्र और नम जलवायु में कौन सी मृदा पाई जाती है, तो वो उसमें पाई जाती है अम्लीय मृदा। राजस्थान में सबसे ज़्यादा अम्लीय मृदा पाई जाती है वो कौन से क्षेत्र में पाई जाती है, ऐसे क्वेश्चन आ सकता है आपको एग्जाम में कि राजस्थान में जो सर्वाधिक अम्लीय मृदा पाई जाती है वो कौन से क्षेत्रों में पाई जाती है, तो दक्षिणी पूर्वी क्षेत्रों में राजस्थान में अम्लीय मृदा पाई जाती है। और भारत में सर्वाधिक अम्लीय मृदा उत्तरी पूर्वी क्षेत्रों में पाई जाती है। राजस्थान में तो दक्षिणी पूर्वी क्षेत्रों में एसिडिक Soil पाई जाती है, जबकि इंडिया में उत्तरी पूर्वी क्षेत्रों में एसिडिक Soil पाई जाती है। इसको आप ध्यान रखिएगा। अब आगे बात करते हैं अपन जो क्षेत्रफल के आधार पर जो इंडिया में सर्वाधिक अम्लीय मृदा पाई जाती है, किसके आधार पर? क्षेत्रफल के आधार पर जो इंडिया में सर्वाधिक एसिडिक Soil पाई जाती है वो पश्चिम बंगाल में पाई जाती है। जबकि क्षेत्रफल के आधार पर जो राजस्थान में सर्वाधिक अम्लीय मृदा पाई जाती है वो कौन कौन से जिलों में पाई जाती है, ऐसे क्वेश्चन आ सकते हैं। तो ऑप्शन दे सकते हैं आपके पास कोटा, जयपुर, अजमेर, ना, नागौर, ऐसे ऑप्शन दे रखे हैं। तो इसमें जो राइट आंसर होगा वो कोटा होगा। कोटा, झालावाड़, बारां जिले में अम्लीय मृदा सबसे ज़्यादा पाई जाती है। अब जो इंडिया में तो पाई जाती है पश्चिम बंगाल में, और जो राजस्थान में पाई जाती है वो कोटा, झालावाड़, बारां जिले में पाई जाती है। अम्लीय मृदाओं की भौतिक दशा अन्य समय स्थानग्रस्त मृदाओं की तुलना में अच्छी होती है, क्योंकि इन मृदाओं में कार्बनिक पदार्थ मतलब ऑर्गेनिक मैटर की मात्रा अधिक होती है। अम्लीय मृदाओं में सर्वाधिक सूक्ष्म जीव पाए जाते हैं। जो अम्लीय मृदा होती है, एसिडिक Soil होती है, उनमें सबसे ज़्यादा ऑर्गेनिक ऑर्गेनिज्म होते हैं, मतलब माइक्रो ऑर्गेनिज्म होते हैं, सूक्ष्म जीव होते हैं अम्लीय मृदाओं में सबसे ज़्यादा, जो कार्बनिक पदार्थों का विच्छेदन करते रहते हैं और जिसके कारण कार्ब कार्बनिक अम्ल बनता है, इसी कारण अम्लीय मृदाओं का निर्माण हो जाता है। अब जो अम्लीय मृदा होती है, एसिडिक Soil होती है, वो दो टाइप्स की होती है, टू टाइप्स की होती है, सक्रिय अम्लता और सिंचित अम्लता। बात करते हैं सक्रिय अम्लता की, जो एक्टिव एसिडिटी होती है उसकी, इसमें मृदा कणाकार, मृदा कण या माइसेली पर हाइड्रोजन आयन के गतिशील या अस्थिर अवस्था में होने के कारण उत्पन्न अम्लता को सक्रिय अम्लता कहते हैं। सक्रिय अम्लता में एच आयन ऊर्जा वहन होता है, इसलिए एच आयन अपना स्थान बदलता रहता है। अब सक्रिय अम्लता में तो एच आयन ऊर्जावान होता है। बात करते हैं सिंचित अम्लता की। अब ये माइसेली या मृदा कण हाइड्रोजन आयन के अवशोषण के कारण उत्पन्न अम्लता को सिंचित अम्लता कहते हैं। अब सिंचित अम्लता में हाइड्रोजन आयन गतिहीन या स्थिर अवशोषण में होता है, इसलिए इस अम्लता में आरक्षित अम्लता भी कहा जाता है। कौन सी अम्लता कहा जाता है? संचित अम्लता को कौन सी अम्लता के नाम से जाना जाता है? ऐसे भी क्वेश्चन आ, आ सकता है कि जो सिंचित अम्लता होती है उन उसका दूसरा नाम क्या है, तो उसको आरक्षित अम्लता के नाम से भी जाना जाता है। इसमें माइसेली और मृदाकण होते हैं, वो हाइड्रोजन आयन के अवशोषण के कारण उत्पन्न अम्लता को सिंचित अम्लता कहते हैं।